प्रदेश की 29 में से 28 सीटों पर जीत दर्श कर भाचपा ने इतिहास रश्टिया है प्रदेश में इस बार चुनाओ में राजा महराजा भी अपनी सीटों नहीं बचा सके चुनाओ के नतीजे से भाचपा में उत्सा के लहर तो वहीं कॉंग्रेस कारले में सनाटा चाया हुआ है प्रदेश में चार सर्डों में संपन हुए लोकसभा चुनाओ के लिए मतगणना का कार इस सुभा से शुरुआ और किसी के साथ रुझान भाचपा के पक्ष में जाना शुरु हो गया कड़ी सुरक्चा ववस्ता के बीच हुई मतगणना में भाचपा पिछले चुनाओं से बहतर प्रदोशन करती नजर आई हाल ही में विधान सभा चुनाओ हार चुकी भाचपा ने लोकसभा चुनाओं में भरपाई कर ली प्रदेश की 29 लोकसभा सीटों में से 28 भाचपा के पक्ष में गई जबकि कॉंग्रेस को सिफ एक सीट मिली वीते लोग समाचुनाओं में भाच्पा ने 27 सीटे जीती जबकि एक सीट उपचुनाओं में गवादी थी मतगंडा के रुजहान के नतीजों में बदलने के साथ भाच्पा में जश्न का माहूल बन गया लोग समाच के चुनाओं नतीजे चौकाने वाले रहे भुपाल से राज़ा सहाब के नाम से विख्यात दिगविजर सिंग चुनाओं हार गए वहीं गुनाओ शिप्पूरी लोकसभा सीट से कौंग्रेस महासरचीफ जोतिरादित संध्या को भी हार का सामना करना पड़ा पूरे मुख्यमंद्री शिवरा सिंग चौहान ने चुनाओं नतीजों पर प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए कहा कि ये चुनाओं अभूत पूर्व है और इस चुनाओं में राजा महाराजा भी पराजित हुए हम तो पहले जिन से कर रहे थे हमारे अद्दगी के लेत्रत में जो रणनीती बनी है मोधी जी का नाम हार्थी जन्ता पाइट्स की रणनीती और पूरी टीम का काम लेकर उसके सासां जो धोका दिया दा कॉंगरेस पे हैं चार महीं ने पहले सरकार बना गए सरकार सरकार का फरक भी मदपदेश में जन्ता ने देखा जब बीजेपी की सरकार थी तब कैसी चलती थी और आज कैसी चल रही है और इसलिए 2014 के में काबले 2019 में 10% पोलिंग जाता हुई कॉंगरेस की सरकार के खिलाब गुस्ता और भाजबा की सरकार जाने की तकलीफ तो लोग यह कहते थे कि लोग सबा के चुनाओं अम्माई व्याज के दिकाल देंगे तो राजा भी निपड़ गया कुछ महीने पहले विधान सबा चुनाओं में जीत हासिल करने के बाद कॉंगरेस कारियाले में चहल पहल बढ़ गई थी लेकिन लोग सबा चुनाओं के नतीजे के साथ पार्टी कारियाले में सन्नाटा च्छा गया हाला तिया भी है कि चुनाओं नतीजों पर प्रत्रिक्रिया देने के लिए कोई भी पदधिकारी यहां मौजूद नहीं था वोपाल से संजे चतुरवेदी की रिपोर्ट निउस आज फिलाल के लिए मुझे दिये जात आप बन रहें निउस आज के साथ